आपकी प्रेपरेशन काफी अच्छी चल रही होगी जैसा कि मैंने आपको पताया था कि mathematics tools में मैं आपको logarithmic function के बारे में भी बताऊंगा सिंपल से कुछ conception logarithmic function के बारे में थोड़ी सी बाते हमको करने की जरूद पर थी क्योंकि हमारे कई जगे पर यह यूज होता है especially अगर हम बात करें nuclear physics में यूज होता है जब radio activity की हम बात करें तब वहाँ पर आएगा thermodynamics में एक जगे पर यूज होगा और उसके बाद आपका chemistry में pH level वगरा find out करने में भी आपको यह logarithmic function की आपको ज़रूद पढ़ती है बहुत ही simple सा concept है बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं बस नाम जैसे कि मैं आपको होता हूँ math में हमेशा नाम और terminologies ऐसी heavy रख देते हैं कि हमें थोड़ा difficult होता है हमको समझ में नहीं आता है यार यह क्या आ गया बट actually यह कुछ heavy नहीं है बहुत सी simple सी तरीके हैं बहुत सी simple सी चीजे हैं और कुछ भी नहीं है clear तो mathematics tools में अगर आप मैं और भी videos बनाता रहूंग अगर आप में आप सारे videos के updates आते हैं तो please subscribe the channel so that you can get all the updates of my new videos so let's start with the logarithmic function right logarithmic function कुछ भी नहीं है यह आपको इस बेफ को बनाते हैं ठीक है मैंने का suppose that आपने लिखा 10 की पावर 3 कितना होता है 1000 सारे sir कैसी बाते करो यही होता है 10 की पावर 3 रही 10 की पावर 3 is 1000 that's nothing new तो मैंने का sir अगर मैं इस 10 को इदर लेके जाओं और ऐसे लिखूं 3 is equal to log के form में कुछ इस सरीके से मैं इसको लिखूंगा log of 1000 base 10 is 3 it means अगर मैं समझने कोश्च करूँ 10 की वो पावर बतातो जिससे यह value आ जाए तो basically आप बोलो 10 की वो पावर क्या होगी 3 तो आप बोलोगे log of 1000 base 10 is nothing but 3 that's it करें अगेन हम वापर समझने कोश्च है 10 की पावर 3 कितना होता है 1000 आप बोलेंगे sir जब log में लिखेंगे तो log में को जैसे लिखेंगे log of 1000 base 10 उसकी value क्या होगी आप बोलोगे 3 it means sir यह कहलता है base and this is called exponent right आप बोलोगे sir इस base की कितनी पावर करें कि यह exponent आजा तो आपको पता है sir that will be the value of this log function clear तो अगर हम इसको variable के form में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे y is equal to log of x base a it means a की power अगर हम y तो क्या जाएगा मुझे मिल जाएगा x रही तो इसको यह लिखने का तरीका है बहुत सा easy सा तरीका इसमें कुछ भी नहीं रही आप क्या बोलोगे अगर y is equal to log of x base a दे रखा इसका मतलब क्या a की power अगर y रखें तो क्या आ जाएगा x आ जाएगा तो हम ऐसी y बता दो कि sir a की power y की value किसके बरावर हो x के बरावर हो ठीक है तो इसको हम ऐसी तरीका से लिखते हैं अगर मैंने बोला y is equal to log x लिखा है simply यहाँ पर base कुछ भी नहीं लिखा है इसका मतलब वो base होता है 10 10 हमारा सबसे simple base कह सकते हैं क्यों 10 की power करना में बहुत easily आता है तो अगर यहाँ प होती है तो इसको हम natural log भी बोलते हैं अगर base e है तो हम उसको ln x भी लिख सकते हैं इसका मतलब यह talking about natural log तो कहीं पर अगर आपको ln x लिखा हो तो आप समझ जाए कि वो क्या लिखा है log of x base e लिखा हुआ है clear मैंने कहा sir अगर log of x base e है उसको अगर आपको log base 10 में convert करना है तो आ आपको इस equation का या इस identity का use कर सकते हैं आप base e से 10 में 10 से e में कर सकते हैं काफी useful रहता है यह दिया मैंने कुछ rules भी हैं जो हमको याद रखना चाहिए जैसे कि आपको पता है x की power m और into x की power n जो होता है वो होता है x की power m plus n exactly यहां पर भी असी होगा यहां पर लेकिन वो log के same रहेंगे log of m into n ध्यान रखें log of m into log of n is not the correct one log of m into n is equal to log of m base a plus log of n base a similarly आप बोलेंगे log of m divide by n हो तो आप लिखेंगे log of m minus log of n x e power m upon x e power n होता है x e power m minus n similarly उसे वहीं से हम लिख रहे है log of m by n is equal to log of m minus log of n मैंने का अगर log of m की power n हो क्या हो log of m की power n हो तो यह n power बाहर आप निकालके इस तरीके से भी लिखेंगे n into log of m base a clear ठीक है मैंने का similarly अगर log of m base a की power n हो तो यह जो power होता है वो नीचे आएगा मतलब 1 by n आजाएगा और आप तो इस तरीके से 1 by n to log of m base a लिख सकते हैं यह कुछ important rules हैं जो कई बार useful रहते हैं तो अगर हमें directly याद रहे हैं तो हमें काफी better रहेगा हमने का log of x base a हम base change करना चाते हैं इसलिए इसको हम बोलते है base changing formula हमने का किसी और base में convert करना चाते हैं तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं मैंने का मैं नया base जो लेना चाता हूँ वो है base b तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं log of x base a is equal to log of x base b divided by log of a base b रही तो आपने बोला ज तो बेस आएगा वो दौनों में ही देखिए जो नया बेस है वो नीचे बेस में आ जाएगा आप पहले X X का log ले लिए base B में और फिर आप A का log ले लिए base B में और इवाइट कर दीजिए इस तरीके से आप अपने log का base change कर सकते हैं ठीके? कुछ standard log जो होते हैं उनकी हमें थोड़े value भी पता होना चाहिए आप बोलेंगे sir log of 2 log 2 मतलब base कहा है 10 उसकी value जो होती है 0.301 correct इसी तरीके से आप बोलेंगे log of 3 की जो value होती है base 10 में that is 0.4771 right इसका मतलब क्या हो गया sir इसका मतलब यह हो गया कि 10 की power अगर हम यह कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा 3 10 की power 0.301 कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा 2 similarly अगर हम बात करें log of 1 कोई भी base हो वो किसके बरावर होगा that will be equal to 0 why? क्योंकि sir a की power 0 should be 1 आप बोलोगे sir किसी की power 0 करोगे आपका answer कितना आएगा 1 इसको ऐसी तो लिखेंगे आप अगर यह तरीके से रखा यह 1 है यह आपका a है तो a की power y should be 1 मैंने का sir a की कितनी power रखोगे मैंने का sir इस base कोई भी base में हो अगर उसकी power आप 0 खोगे तो कितना आएगा 1 तो आप हमेशा log of 1 कितना आता है 0 So this is all about log जो आपके मतलब का है आपके j की बात कर लो चाहे aims की बात कर लो चाहे need की बात कर लो अगर आपको यह basic rules से आते हैं लोग के बारे में तो आपके लिए काफी होंगे So this is all about the logarithmic function I hope आपको यह logarithmic function बहुत clear होगा अगर आपको कोई भी doubt है तो आप comment section में mention कर सकते हैं Please subscribe the channel so that you can get the updates of my new videos Till then, thank you